Hello friends, मैं हूं राजन और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Tailoring Guruji. आज के इस वीडियो में शानदार एक आस्तीन का डिज़ाइन बता रहा हूं, स्लीव डिज़ाइन, जिसको ओरिगामी स्लीव भी बोलते हैं। कैसे बनेगा, सबसे पहले इसकी कटिंग देखेंगे हम। तो उसके लिए देखना, कपड़ा हम लेंगे डबल फोल्ड, ये इस प्रकार से। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ का ध्यान देना, आप दो आस्तीन एक साथ बनाएंगे तो उसके लिए डबल कपड़ा चाहिए, दोनों कपड़ों को एक साथ डबल फोल्ड करना है, ठीक है। तो ये टोटल आपका 4 फोल्ड हो गया ताकि दोनों आस्तीन निकल जाए। अब यहाँ पर देखना, एक सीधी लाइन, सबसे पहले ये काम करना, बिल्कुल सीधी लाइन, और उसके बाद मार्जिन ये हाफ इंच का। अब देखिएगा लंबाई, आस्तीन की लंबाई आपको कितनी चाहिए। जैसे मान के चलो आपको 5 इंच चाहिए तो आप 5.5 का निशान लगाएंगे। ये इस तरह से कपड़ा बिल्कुल फिक्स है हमारे पास, इस तरह से हमने 5.5 इंच का निशान लगाया। उसके बाद देखना, ये जो हम लगाते हैं निशान, वो लगाएंगे 3 इंच पर आर्म होल के लिए, आस्तीन आर्म होल के लिए। और गोलाई की अगर बात करें तो 7 इंच इस आस्तीन की गोलाई है, हैवी साइज़ है। और उसके बाद हम यहाँ पर मार्जिन ले लेंगे, ये करीब 1.5 इंच का आपको लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखना, अब ये नॉर्मल स्लीव है तो हम अपना पुराना तरीका इसमें यूज़ कर सकते हैं। जैसे 7 इंच का हमारा आस्तीन गोलाई है, 8 इंच पर आस्तीन का आर्म होल बैठ जाएगा, मतलब 1 इंच का आप एक्स्ट्रा मार्जिन ले लोगे, फिर आपका आर्म होल बैठ जाएगा। यहाँ पे मैं स्लीव कटिंग के लिए टिप्स नहीं दे रहा हूँ, डिज़ाइन बता रहा हूँ, इसलिए ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा। स्लीव का हम शेप देते हैं ये इस प्रकार से, ठीक है। अब ये करने के बाद ये आपका फ्रंट पल्ला इस तरीके से छट जाएगा। चलिए इसकी कटिंग करते हैं। अभी देखना, डिज़ाइन के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर निशान लगाएंगे, 0.75 इंच का पहला निशान ये इस प्रकार से, और उसके बाद यहाँ पर फिर से 0.75 इंच का निशान, ये इस तरह से नापते आप जाओगे। आपको यहाँ पर प्लेट्स डालनी है तो उस हिसाब से आपको यहाँ पर कपड़ा लेना पड़ेगा, ठीक है। 3 निशान हमने 0.75 इंच के लगाए यहाँ पे, और इधर से देखना 2 इंच नीचे ये इस प्रकार का एक निशान लगाओगे और ये जो है आपका ये इस तरह से राउंड में जा कर के मिल जाएगा, ठीक। अब ये हिस्सा हमें यहाँ से कट करके निकालना है। तो ये एक सिंपल टेक्निक मैंने बता दिया कि यहाँ से आपको इस हिसाब से काटना है। ये हो गया। छोटी साइज़ के लिए भी आप बना सकते हैं, मैं एक हैवी साइज़ के लिए बता रहा हूँ, और आप इसको किस तरह से छोटी साइज़ के लिए बनाएंगे थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट करना, फिर बन जाएगा। यहाँ पर देखिए, ये जो निशान है, 3 निशान हैं, इनको आपको इस तरह से स्केल से मिलाना है। कटिंग करने के जस्ट बाद आप इसको इस प्रकार से तिरछा मिलाओगे, और ध्यान देना किस तरीके से हम मिला रहे हैं, ये चीज़ें मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। ये ऐसे, ठीक है। ये तीनों आपको इस प्रकार से मिलाना है। और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना कि ये वाला जो हिस्सा है ये आपका आस्तीन फिटिंग वाला हिस्सा है, ये एरो का निशान मैंने दे दिया, एरो की तरफ जा करके आपका स्लीव फिट होगा, तो इस चीज़ का खासा ध्यान रखोगे। उसके बाद ये वापस से हम इसको फोल्ड कर देते हैं और अभी हमें इसको कटिंग करना है। तो कटिंग को कैसे करना है उसको देखिए, ये इस प्रकार से जो है इसी निशान के ऊपर काटना है और पूरा नहीं काटना है, थोड़ा सा छोड़ देंगे, पूरा नहीं काटना है, ये ऐसे।
तो ये 3 बार आपको काटना पड़ेगा। ये कट्स लगा सकते हो चाहो तो, नहीं तो फिर निशान ही काफ़ी। इसको ओपन करते हैं, ये देखिए। अब चलिए यहाँ से मैं एक पीस आस्तीन को आपको समझा रहा हूँ, दूसरा आस्तीन आप बिल्कुल वैसे ही बनाओगे, तो एक पीस के लिए मैं अब आप लोगों को समझाऊंगा। अब देखिए ये आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है और इस फैब्रिक के ऊपर में ये जो अभी हमने कट किया इसको रखना है, ठीक है। ध्यान दीजिए, एक ही स्लीव के लिए आप बता रहा हूँ, दूसरे साइड का स्लीव आप सेम इसी तरह से बनाओगे। इसमें आपको क्या करना है, पिन्स अटैच करने, ये इस प्रकार से पिन लगा लेंगे ताकि बाद में आपको कोई भी दिक्कत ना हो। ये देखो ये जमेगा कैसे, ये इस तरह से जमेगा। और उसके बाद देखना ये आपको ये सीधा निशान सेंटर का लेना है। अब हम इन्हें जमाएंगे 1.5-1.5 1.75 इंच की गैपिंग पे। आप अपने हिसाब से रख सकते हो, जितना गैपिंग दोगे उतना ही अच्छा इसमें पफ बनेगा, मतलब चुन्नटें आएंगी। तो ये देखो यहाँ पर मैंने जो गैपिंग लिया है 1.75 इंच का लिया है, क्योंकि हैवी साइज़ है। आप इसको 1.5 इंच का भी ले सकते हैं नॉर्मल साइज़ों के लिए। पिंस का आपको यूज़ कर लेना है इन्हें जमाने के लिए, ये इस टाइप से। अब यहाँ पर देखिए हमें कटिंग करना है, उसके लिए मैं निशान बता रहा हूँ। आप क्या करोगे, यहाँ से लगभग 1.5 इंच की दूरी से ये इस प्रकार से 1.5 इंच छोड़ करके आपको इस कपड़े को काट देना है। ये देखिए, और ये वाला जो हिस्सा है ये पूरा 1.5 इंच छोड़ने के बाद यहाँ पर आपको केवल सिलाई मार्जिन लेना है 0.75 इंच का, यहाँ पर ये देखिए ऐसे। और ये पूरा कपड़ा अब आप कटिंग कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, अगर एक बार में समझ में नहीं आया वीडियो दोबारा देख सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम है नीचे कमेंट कर सकते हैं। ओरिगामी स्लीव और भी मैं बता दूंगा आप लोगों को। अभी ये पूरा करने के बाद ये पिंस आप निकाल सकते हो या पहले इसकी कटिंग कर सकते हो। ये पूरे कट्स लगा दिए हमने ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। यस, और ये वाला हिस्सा भी आपको कटिंग कर लेना है। अब चलिए देखते हैं चुन्नटें कैसे डालनी है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, प्लेट्स आपको डालना कैसे है। प्लेट्स आप दो तरीके से डाल सकते हैं, जैसे कि एक साथ आप पकड़ करके डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हो, और एक एक करके डालना चाहें तो उस तरह से भी डाल सकते हैं। पहले देख लेना सेंटर लाइन आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद ये इस प्रकार से पकड़ के पहली प्लेट आपकी बहुत ज़्यादा तिरछी रहेगी, ये देखो। और उसके बाद ये जो दूसरी प्लेट है ये इसके ऊपर चढ़ा करके ये ऐसे रखना है। ध्यान देंगे थोड़ा सा इस पर।
और उसके बाद ये तीसरी प्लेट, केवल 3 प्लेटें लगेंगी ये ऐसा, ठीक है। और उसके बाद ये सिलाई आपकी कंप्लीट। अब रिटर्न सिलाई यहाँ से घुमा लेंगे। अब आएंगे दूसरी साइड का। ये देखिए ये पहली प्लेट होगी, इसको थोड़ा तिरछा लगाना है, ये इस तरीके से पूरा चढ़ करके जाएगा इस पर। अब दूसरी प्लेट वो नॉर्मल लगेगी जिस तरह से हम चुन्नट लगाते हैं, ये ऐसे। और उसके बाद ये तीसरी प्लेट है तो ये भी थोड़ी सी तिरछी, ये इस प्रकार से जा करके लगेगी, ठीक है। बनने के बाद इसका पूरा लुक आप देखेंगे, बहुत ही अच्छा लगेगा। ये भी देखिए कुछ इस प्रकार से आया। तो ये अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, इसके लिए अभी हम क्या करेंगे, तो अभी देखिए जो हमारा स्लीव है उसी साइज़ का हमने ये पेपर कट किया, आप भी इस तरह से कट कर लेना। और उसके बाद ये जो अभी हमने प्लेट्स डाली हैं उस कपड़े को यहाँ पर रखेंगे ये ऐसे, और फिर वो जो स्लीव का हिस्सा है इसको यहाँ पर रखना है। तो ये जब आप इस प्रकार से रखेंगे तो ये देखिए बाकी सभी तरफ से तो ये फिट आ रहा है, लेकिन ये जो एरिया हम जो डिज़ाइन कर रहे हैं उसको आप देखिए, इसको आपको सेट करना पड़ेगा, इसीलिए हमने ये न्यूज़पेपर का कटिंग किया हुआ है अलग से। तो अभी हम क्या करेंगे, चौक से निशान लगा लेंगे। देखिए बराबर जमा लेना है इस तरह से, और जितना हमें ज़रूरत है, जैसे यहाँ पर निशान लगाने की ज़रूरत है तो यहाँ निशान लगा लेंगे। और फ्रेंड्स ये जो स्लीव मैं बता रहा हूँ ये बिना अस्तर वाला है। अस्तर वाले में लगाएंगे तो सीधा सीधा चिपका सकते हैं, लेकिन इसको पलटाना पड़ेगा, पलटा करके सिलाई करना पड़ेगा। तो ये मैं बिना अस्तर वाले में बता रहा हूँ। अभी पेपर का काम हो गया। यहाँ देखो ये जो निशान हमने लगाया, अब इसी निशान के ऊपर इसको पलटा करके सिलाई करना है, क्योंकि ये अस्तर वाला नहीं है, ये ऐसे, इसीलिए हमने चौक से पहले ही निशान लगा लिया और ये इस प्रकार से इसकी सिलाई करते जाएंगे। तो केवल आपको यहाँ पर निशान के ऊपर सिलाई करते जाना है। ये देखिए ये हो गई सिलाई कंप्लीट। अब इसको कंप्लीट करने के बाद हम इसको पलटाएंगे, ये देखिए, ठीक है। तो ये इस प्रकार का डिज़ाइन आएगा। एक्स्ट्रा जो उधर के कपड़े हैं वो कट जाएंगे, अंदर के कपड़े भी कट जाएंगे। तो पहले अंदर का कटिंग करते हैं। ये देखिए ये अंदर का कपड़ा पहले काटते हैं।
अभी देखिए यहाँ पर जो एक्स्ट्रा हिस्सा है ये वाला, इसको आप फर्मा रख करके, जो मैंने पेपर बताया उसको रख करके आप इसकी कटिंग कर सकते हो और एक बराबर इसको सेट कर सकते हो। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा इधर निकला हुआ है, तो जैसे ही हम पेपर को रखेंगे वो जो एक्स्ट्रा हिस्सा है हमको समझ में आ जाएगा और हम उसकी कटिंग को कर देंगे, ठीक है। ये देखिए ये इस प्रकार से रखें और जितना एक्स्ट्रा है उसको सीधा सीधा यहीं से काट देना है। और ये बिल्कुल नॉर्मल स्लीव की तरफ फिट होगा, चाहे आप इसे सूट में फिट करें या ब्लाउज में, दोनों में बिल्कुल नॉर्मल स्लीव की तरफ फिट होगा। फिटिंग में कोई टेंशन नहीं है, केवल इस डिज़ाइन को बनाने में टेंशन है। ये सामने पल्ला आपको छांट लेना है और ये कौन सा सामने पल्ला होगा कौन सा पीछे पल्ला होगा, दोनों आस्तीन जब आप बनाएंगे तो इसमें भी थोड़ी सी उलझन होगी, लेकिन जैसे आप बनाते जाएंगे इस डिज़ाइन को आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये हो गया। अभी देखिए अंत में हमें क्या करना है, इसमें लगाना है लेस। अब ये क्या है, बिना अस्तर वाला स्लीव है तो इसमें हमें ये कॉर्नर मोड़ना पड़ेगा, ठीक है। अस्तर वाले में आपको इस तरह से मोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसमें आप मनचाहा लेस यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बता रहा हूँ ये एक उरेब पट्टी जो कि यहाँ से इस तरह से बिल्कुल सीधी लगेगी, तो ये आप फिट कर लेंगे। चलिए देखते हैं इसको एक सूट में लगाने के लिए। तो जैसा कि मैंने बताया कि ये बिल्कुल सिंपल तरीके से फिट होगा, तो चलिए एक सूट में करते हैं फिटिंग। तो यहाँ पे जो सूट मैं अभी फिट करने के लिए यूज़ कर रहा हूँ वो एक कॉलर वाला सूट है, तो उसके लिए आपको आस्तीन का सेंटर लेना है, ठीक है। ये इस प्रकार से बराबर रख करके बिल्कुल सेम नॉर्मल sleeves की तरह फिट होगा फ्रेंड्स, इसमें कोई फिटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए ये कॉलर वाला सूट है, तो आप सभी जानते हैं कॉलर वाले में शोल्डर का जो सिलाई है वो सेंटर नहीं होता, इसमें पीछे पल्ले की तरफ ये 0.75 इंच जा कर के सेंटर बनता है, 0.75 इंच पीछे जा कर के, तो ये सेंटर होगा, ठीक है। अब फिट करने के लिए सेंटर से सेंटर मिला करके आपको फिट करना होता है, तो वो काफ़ी ईजी है। ये इस तरह से आप सूट को रखेंगे, सेंटर का कट हमने इसमें लगाया और स्लीव में भी सेंटर का कट लगाया, तो सूट हमने सीधा रखा है तो स्लीव को हम उल्टा रखेंगे। ये इस प्रकार से रख करके केवल हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो चलिए ये सिलाई करते हैं कंप्लीट और उसके बाद देखते हैं स्लीव का फाइनल लुक।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, नीचे हमने यहाँ पर एक कपड़े का छोटा सा बटन बना करके लगाया है और उसके बाद आप इस स्लीव का लुक देख सकते हैं। ये कुछ इस प्रकार से आएगा, काफ़ी अच्छा दिखेगा पहनने के बाद, जैसा कि आप स्क्रीन पे फ़ोटो पे देख पा रहे हैं। और मैं उम्मीद करूँगा आप सभी लोगों को ये डिज़ाइन जो है पसंद आया होगा। ये इस तरीके से जो डिज़ाइन हमने बनाया कैसा लगा आप सभी लोगों को नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।